Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP Star, the super learning platform. Guys, आज मैं एक ऐसे इशू के बारे में डिस्कस करने वाला हूं जो लाखों स्टूडेंट्स को, लाखों नीट व जेई एस्पिरेंट्स को परेशान करता है, और वो होता है रिवीजन का टाइम ना निकाल पाना, रिवीजन ठीक से ना हो पाना। और याद रखिए, आप सभी जानते हो कि रिवीजन किए बिना कॉन्फिडेंस नहीं आता। ऐसा लगता रहता है कि पिछला सारा भूले जा रहा हूं, आगे चलता जा रहा हूं, तो कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? कॉन्फिडेंस तभी आता है जब हम प्रॉपरली रिवीजन करते हैं, हमको पुराना सारा आता है। मान लीजिए हमने 50% सिलेबस कवर किया तो 50% हमें आना भी तो चाहिए। होता क्या है, हम 50% सिलेबस कर लेते हैं लेकिन हमें बहुत सारा कुछ याद नहीं आ रहा होता क्योंकि रिवीजन का टाइम हम निकाल नहीं पाए या प्रॉपर तरीके से रिवीजन हमने नहीं किया। तो गाइस, आज इस वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखें, होपिंग that आपकी परेशानी का जो सोल्यूशन है वो आपको ज़रूर मिलेगा। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइज अभी के अभी सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाल बटन दबाएं and the bell icon as well. Guys देखिए, सीधा काम की बात पे आते हैं। पहली चीज़ तो ये, हम क्या करते हैं ना, हम ये सोचते हैं कि रिवीजन हम बिल्कुल एक तरह से मुहूर्त निकाल के करेंगे, है ना, हम मतलब प्रॉपर प्लानिंग करके हम एलोकेट करेंगे, ये समय मैं रिवीजन करूंगा, ठीक है। हम हमारे दिमाग में रिवीजन इस तरह से होता है, यानी रिवीजन एक बहुत बड़ा सेगमेंट हमें लगता है। और सही बताऊँ ना, जनरली मानते हो ना, कमेंट करके बताना ज़रूर, मानते हो ना कि नॉर्मली वो मुहूर्त आता ही नहीं है या बहुत रेयर आता है। तब तक हम जब भूल जाते हैं ना, जब हम भूल जाते हैं ना, तब उसके बाद हम करना शुरू करते हैं, या जब टेस्ट पास आता है तब करना शुरू करते हैं, तब तक एफर्ट्स भी डबल लगते हैं। क्यों भाई, चीज़ें भूल ही गई हैं तो फिर वो रिवीजन नहीं हुआ, फिर आपको दोबारा से ही करना पड़ेगा। यानी एक्चुअली ज़्यादातर स्टूडेंट्स रिवीजन करते ही नहीं है, वो उस चैप्टर को एक तरह से सॉर्ट ऑफ दोबारा से पढ़ना शुरू करते हैं, जिसमें टाइम एक्चुअली डबल लगता है और कॉन्फिडेंस लूज होता है वो अलग। तो रिवीजन कैसे करें? तेरे देखो, सबसे पहली चीज़, रिवीजन का मुहूर्त मत निकालें, जब मौका मिले तब चौका, यानी रैंडम रिवीजन। जब पंद्रह मिनट मिले, पंद्रह मिनट में थोड़ा सा रिवीजन कर लिया, नोट्स अपने पुराने जो जो भी आपने क्लास के दौरान बनाए थे वो नोट्स रिवाइज कर लिए। जब आधा घंटा मिला बीच में कभी, मतलब कभी भी आप रिवीजन कर लीजिए। ऐसा नहीं कि पहले मैं होमवर्क निपटाऊंगा फिर ये करूंगा और फिर मैं रिवीजन करूंगा। भाई रिवीजन को लास्ट प्रायोरिटी पे रखोगे तो ये सबसे इनएफिशिएंट तरीका है। जो भी टॉप टॉप रैंकर्स होते हैं वो लगातार रिवीजन पे बहुत ध्यान देते हैं और कम समय में अच्छा करते हैं। क्यों? क्योंकि भाई एवरेज स्टूडेंट जो ये गलती करता है, जो रिवीजन शुरू में करता ही नहीं है, वो बाद में दोबारा पढ़ेगा और उस पर और प्रेशर आएगा, टाइम ज़्यादा लगेगा। यानी रेगुलर रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है। Now the point is revision करने का सही तरीका। तो मैंने पहली चीज़ तो बताई दी आपको, जब मौका मिले चौका मारो। अब उसके बाद नॉर्मली स्टूडेंट रिवीजन में क्या करते हैं, जो क्लास नोट्स है बस उन्हीं को आराम आराम से पढ़ना शुरू करते हैं और उसी में बहुत टाइम लगा देते हैं, वही क्वेश्चंस दोबारा से सॉल्व करना शुरू करते हैं। गाइस देखो यार, जो आपने क्लास में नोट्स बनाए हैं वो आपके सबसे अच्छे साथी होते हैं रिवाइज करने के, तो उनको आप रिवाइज करो, लेकिन ये नहीं कि उसमें बिल्कुल धीरे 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 लग गए, फास्ट रीडिंग करो उसकी, ठीक है ना, फास्ट रीडिंग करो। अब फास्ट रीडिंग में क्या होता है ना कि कई बार कुछ पॉइंट स्किप हो जाते हैं, कुछ पॉइंट स्किप हो जाते हैं, लेकिन वो पॉइंट स्किप वैसे भी होंगे, याद रखना, स्लो रीडिंग से कोई फायदा नहीं होने वाला। तो वो जो माइन्यूट पॉइंट्स हैं, यानी जो गलतियां आपसे होंगी वो आपको कैसे पता लगेंगी, तो मैं उसका तरीका बता रहा हूँ कि भाई नोट्स की तो रीडिंग करो, लेकिन असली रिवीजन तुम्हारी जो होगी ना वो होगी प्रॉब्लम सॉल्विंग से, जिससे रिवीजन वाला पार्ट बोरिंग भी नहीं होगा। नहीं तो रिवीजन करते करते सही बताऊँ ना कई बार बोरिंग भी हो जाता है, बार बार वही नोट्स देख रहे हैं, होता है ना आपके साथ, है ना। तो ये होता था, मेरे साथ भी होता था। तो problem solving is a very good way, excellent way of revision, ठीक है। एक तो उसमें क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, प्रैक्टिस भी हो जाएगी, यानी with the help of practice आप रिवीजन कर रहे हो। खुद ही सोचो इससे अच्छा रिवीजन का तरीका क्या हो सकता है। यानी आप प्रॉब्लम के थ्रू थ्योरी पे जाओ, जो दिक्कत आए, जहां दिक्कत आए थ्योरी को रेफर कर लो, नोट्स को रेफर कर लो, बुक को रेफर कर लो, जो भी करना है। यानी रिवीजन का सबसे ज्यादा इफेक्टिव एक तरह से जो सीक्रेट टिप है आप सभी के लिए वो ये है, प्रॉब्लम सॉल्विंग के थ्रू रिवीजन कीजिए। थ्योरी से प्रॉब्लम पे, थ्योरी एक बार फास्ट रीडिंग कर ली, फॉर्मूला वगैरह रिवाइज कर लिए, उसके बाद आप क्वेश्चंस करो, क्वेश्चन में जहां पे स्टक हो उसके लिए आप अपनी थ्योरी को रेफर करें, सिंपल है। That is the best way of revision, समझ रहे हो ना। ये तो ज्यादातर स्टूडेंट सिर्फ नोट्स को ही पढ़ते ही रह जाते हैं, इनफैक्ट उसका भी टाइम नहीं निकाल पाते हैं, समझ रहे हो ना। अगली चीज, फिर एक वक्त आता है जब हमें एक चैप्टर बहुत अच्छे से आ गया, हमने वो चैप्टर बहुत बढ़िया से कर लिया है, मतलब सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आते हैं, सब आते हैं। अब वक्त आता है शॉर्ट नोट्स बनाने का, यानी जो भी तुम्हारे क्लास नोट्स हैं, जो भी आपने बनाए हुए हैं, क्लास नोट्स का भी बहुत शॉर्ट फॉर्म होता है शॉर्ट नोट्स, लेकिन वो तभी बनाने चाहिए जब हमको चैप्टर बहुत अच्छे से आता हो, नहीं तो हम उसको शॉर्ट नोट्स में कन्वर्ट ही नहीं कर सकते। शॉर्ट नोट्स में वो अहम फॉर्मूलाज, पॉइंट्स होते हैं जो एग्जाम में बेसिकली, मतलब उससे अगर सिर्फ शॉर्ट नोट्स का अच्छा होने का मतलब क्या है कि भाई ये तीन चार पेजेस में या पाँच छः पेजेस में आपने उस चैप्टर को कंप्लीट समरी उसकी लिख दी, की पॉइंट्स, फॉर्मूला, कुछ क्वेश्चन भी आप ऐड कर सकते हो, कुछ की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वो ऐसे होने चाहिए। कई बार स्टूडेंट पूछते हैं सर अच्छे शॉर्ट नोट्स कौन से होते हैं, तो अच्छे शॉर्ट नोट्स वो होते हैं जिनको पढ़ने के बाद, जिनको पढ़ने से आपका पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाए और एग्जाम में उन्हीं पॉइंट्स में से क्वेश्चन आए। अब देखो धीरे धीरे तुम्हारे शॉर्ट नोट्स का कंपाइलेशन हो जाएगा, किसी और के शॉर्ट नोट्स के चक्कर में ना पड़े, सब खुद के नोट्स होते हैं, खुद के हाथ से लिखी हुई चीज़ होती है, वही मैटर करती है। किसी और के दिमाग द्वारा लिखी गई चीज़ को आप पढ़ोगे, किसी और के दिमाग द्वारा लिखी हुई चीज़ आप पढ़ोगे तो उसका आउटकम कहाँ से मिलेगा डियर स्टूडेंट्स? बिल्कुल नहीं मिलेगा। समझ में आई बात आपको? ठीक है। सो ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट टिप है कि भाई शॉर्ट नोट्स बना लेना बाद में, ठीक है, once the chapter is complete, और बाद में फिर रिवीजन करोगे ना तो आपको पूरे क्लास नोट्स को करने की जरूरत नहीं है, सिंपली शॉर्ट नोट्स देखे, फिर क्या किया, फिर क्वेश्चंस किए, short notes questions, hoping that आप ये सुपर्ब तरीका समझ चुके हैं और इसको अप्लाई करना इमीडिएटली शुरू कर दें, आपका कॉन्फिडेंस कितना बढ़ना शुरू हो जाएगा आप सोच भी नहीं सकते, समझ रहे हो? क्योंकि ये लाखों एस्पिरेंट्स की प्रॉब्लम थी और होपिंग दैट आज वो प्रॉब्लम काफ़ी स्टूडेंट्स जो इस बात को अप्लाई करेंगे उनकी प्रॉब्लम पक्का सॉल्व हो जाएगी, मतलब पक्की बात है भैया, फुल, ठीक है ना। और लाइक तो कर ही देना, सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और स्टूडेंट्स को एक चीज़ मुझे बतानी थी गाइज, अपना एक बैच चालू हो रहा है neet 2021 के लिए, और ये जो बैच है इसका नाम है एकलव्य 3.0। फिफ्टींथ से बैच चालू हो रहा है, तो आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं अगर आपको एक अच्छे ऑर्गेनाइज्ड कोर्स की रिक्वायरमेंट है, 15 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। और जेई के बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, एकलव्य, वॉरियर एंड अभिमन्यु, तो उनमें से भी जो भी आप कोर्स चाहें वो ज्वाइन करना चाहें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। Okay guys, I wish you all the best on the behalf of team ATP star. Love you all.